हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? और एक जो कमेंट्स है वो बार बार आ रहा है कि आपने अपनी छत पर जो है बहुत ज़्यादा वजन रख रखा है, क्या इससे छत को नुकसान नहीं होता है? तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि मैंने मेरी छत पर इतने सारे ग्रो बैग को कैसे रखा हुआ है, कैसे मैंने वेट को मैनेज किया है और क्या इतने सारे वजन रखने से मेरी छत को कोई नुकसान भी हुआ है या नहीं। तो वीडियो पूरा देखिएगा, आपके सारे डाउट आज के इस वीडियो में दूर हो जाएंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक और आप देख रहे हैं terrace and gardening YouTube channel. यदि आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मैं जब भी इस तरह का वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। देखिए, ये मेरे टेरेस garden में लगा हुआ अमरूद का पौधा है और मैंने इस तरह से फलदार पौधे और साथ में ढेर सारे सब्जियों वाले पौधे यहाँ पर लगा रखे हैं। तो मैं आ जाता हूँ नीचे। अब देखिए, मैं छत के नीचे आ गया हूँ। नॉर्मल मेरी इस तरह की छत है और यहाँ पर मैंने इस तरह के ग्रो बैग रखे हुए हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि मेरी जो छत है वो नई है। अभी 10 साल पहले ही मैंने ये घर का कंस्ट्रक्शन कराया था, तो बहुत ज़्यादा पुरानी नहीं है और काफ़ी मजबूती से इसका मैंने कंस्ट्रक्शन कराया हुआ है, इसलिए भी मैं इतना वजन रखता हूँ। इसके बाद दूसरा मेरा सबसे बड़ा जो सीक्रेट है वो है कि मैं जो मिट्टी है वो बहुत ही हल्की बनाता हूँ। जैसे कि आप सामने देख रहे हैं, ये जो मिट्टी है इसमें जो नॉर्मल मिट्टी होती है हमारी garden की या खेत की, वो केवल तीस परसेंट ही मैंने मिलाई है ताकि इसका बहुत ज़्यादा वजन ना हो। इसमें और क्या मिलाया है तो कोकोपीट और गोबर की खाद हमने सबसे ज़्यादा मिलाई है, जिससे मिट्टी नॉर्मल मिट्टी से लगभग जो है तीस परसेंट ज़्यादा हल्की हो गई है। मतलब जैसे अगर आप नॉर्मल मिट्टी का वजन दस किलो होता तो इसका वजन अभी सात किलो ही है। इसके अलावा मैं और दूसरे तरीके से मिट्टी कैसे बनाता हूँ, जैसे आप देख रहे हैं। सबसे पहले ये जो मिट्टी है, ये जो मिट्टी है, इस मिट्टी को बनाने का तरीका जो है मैंने वीडियो में बताया है, वीडियो चैनल पे पब्लिश है, आप जाकर देख सकते हैं, तो उसे देख लीजिए। इसके बाद मैं दूसरा एक और तरीका आपको बता दूं कि जैसे ही आप अपने garden में पौधे लगाने लगेंगे, स्टार्टिंग में आपने कुछ ग्रो बैग रख लिए, फिर जब आप उसमें पौधे लगाएंगे तो बाद में जब उनसे आप सब्जियों की हार्वेस्टिंग कर लेंगे तो इस तरह के जो है पौधे आपको बच जाएंगे, जिसमें ये पत्ते, इस तरह के स्टेम, ये रूट, सारी चीज़ें बच जाती हैं। तो अब मैं करता क्या हूँ कि इन्हीं पौधों की जो ये ग्रीन वेस्ट है इसका इस्तेमाल कर मैं ग्रो बैग को भरता हूँ। और सामने आप जो देख रहे हैं ये ग्रो बैग, इस ग्रो बैग में यहाँ तक तो केवल इस तरह का किचन वेस्ट और garden वेस्ट भरा हुआ है, ऊपर ही ये मिट्टी है। और अभी देखिए जैसे हमने झाड़ू लगाई और जो धूल निकली तो वो भी हमने यहाँ पे डाल दी इस ग्रो बैग में। तो इस तरह से जो है इस ग्रो बैग को बहुत ज़्यादा जो है ग्रीन वेस्ट से फिल किया गया है, भरा गया है। इस वजह से इसका वजन भी कम है, मिट्टी भी हमें कम लगी है। और अब आप देखिए इसमें हमने गोभी के जो पौधे लगाए थे वो इतने बड़े हो गए हैं। अच्छा, इस ग्रो बैग को कचरे से कैसे भरा है हमने, इसका वीडियो चैनल पे पब्लिश है, आप जाकर देख सकते हैं। बहुत सारे लोगों ने उसे देखा और सबसे अच्छी बात की मैक्सिमम लोगों ने बोला है कि वह भी इसी मेथड से ग्रो बैग को भरते हैं और Gardening करते हैं। तो इसका वजन भी कम हो गया, हमारा पैसा भी बच गया और मिट्टी की जो समस्या थी, जो मिट्टी हमें नहीं मिलती, वह भी हमारी दूर हो गई। तो दूसरा तो ये तरीका है। इसके बाद मैं क्या करता हूँ, तीसरा जो मेरा खास अभी तरीका चल रहा है जिस पे मैंने काम किया है, मैं लगभग हर साल इस पे रिसर्च कर रहा हूँ, और वह है बिना मिट्टी के पौधे लगाना। तो यहाँ जो आप ये टमाटर देख रहे हैं, देखिए इसमें ये टमाटर लग रहे हैं, मैं आपको दिखा दूँ तो देखिए इतने अच्छे ये टमाटर जो आप देख रहे हैं, ये इस ग्रो बैग में लगा हुआ है। और इस ग्रो बैग की जो ये आप नीचे मिट्टी देख रहे हैं, इसमें किसी भी तरह की मिट्टी नहीं है। इसे मैंने बनाया है कोकोपीट, गोबर की खाद, वर्मीकुलाइट, परलाइट जैसे मटेरियल को मिलाकर, और साथ में इसमें न्यूट्रिशन के लिए हमने बोन मील, सरसों की खली, इस तरह की चीज़ें मिलाई हैं। अब इस मिट्टी का और क्या खास है, इस मिट्टी का वजन नॉर्मल मिट्टी से 50% कम होता है। मतलब कि इतना कम होता है कि आप इसे आराम से उठा सकते हैं। देखिए मैं आपको यहाँ पर अगर मैं ये रख दूँ और इसको देखिए मैं इस तरह से आराम से उठा सकता हूँ, बहुत ही कम वेट इसका होता है। और आप नीचे देख सकते हैं इस तरह की ये मिट्टी रहती है, बिल्कुल भी ये हार्ड नहीं होती। आप इस तरह से करेंगे तो देखिए ये मेरे हाथ में आ गई। ये इसकी मिट्टी है, कोकोपीट है, गोबर की खाद है और दूसरे जो परलाइट वर्मिकुलाइट हैं वो डले हुए हैं। और इसमें हमने ये पौधा लगाया था और आप देखिए इसका जो ग्रोथ है वो भी आप देख लीजिए। ऐसा नहीं है कि इसमें पौधे ग्रो नहीं होते या फिर उनमें जो है जो फल या फूल नहीं आते, तो उनमें सेम वही ग्रोथ होती है जो नॉर्मल पौधे में होती है। यहाँ भी आप देख सकते हैं, तो यहाँ भी ये देखिए कितने अच्छे इसमें टमाटर बन रहे हैं। तो आप इस तरह से हल्की मिट्टी भी बना सकते हैं। ये सबसे अभी फ़िलहाल के समय में सबसे बेस्ट मिट्टी है अगर आप छत पर ज़्यादा ग्रो बैग रखना चाहते हैं और वजन कम रखना चाहते हैं तो आप सॉइल लेस मीडिया बनाएं। इसका वीडियो चैनल पे पब्लिश है कि बिना मिट्टी के आप गमले में भरने की मिट्टी कैसे बना सकते हैं। पूरा वीडियो डिटेल में मैंने समझाया है, उसे जाकर आप देख लें। और जो ये आ, मिट्टी बनाने के वीडियो हैं, तीनों वीडियो, वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी उनकी जो है लिंक शेयर कर दूंगा, तो वहां पर जाकर आप उन्हें देख सकते हैं, तो वहाँ पे आपको समझ में आ जाएगा कि मैंने तीनों तरह की मिट्टियाँ कैसे बनाई हैं। अब ये तीन चीज़ें तो हो गई कि हमने पहले तो अपने जो मिट्टी है उसी का वजन कम किया। अब इसके बाद जो ज़रूरी चीज़ आती है वो आती है आपने छत पर किस तरह से ग्रो बैग को अरेंज किया है। तो मैं क्या है, जो ज़्यादा वजन वाले ग्रो बैग होते हैं, जैसे आप देखिए ये बड़ा ग्रो बैग है जिसमें मैंने छप्पन कद्दू को लगा रखा है, ये देख सकते हैं आप यहाँ पर ये छप्पन कद्दू यहाँ पर हो रहा है। तो इस तरह के बड़े ग्रो बैग, फ्रूट प्लांट वाले ग्रो बैग को हम रखते हैं बीम के पास। अब ये पिल्लर है, यहाँ एक पिल्लर ये है, एक पिल्लर यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये मिर्च जो लगी हैं इसके साइड में ही यहाँ पर एक पिल्लर है। तो ये दो पिल्लर के बीच में जो खाली जगह थी तो यहाँ पे हमने बड़े ग्रो बैग रखे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ड्रम स्टिक का ग्रो बैग है ये, ये बहुत बड़ा ग्रो बैग है, 24 बाई 24 इंच का ग्रो बैग है जिसमें ये ड्रम स्टिक का पेड़ लगा है और ऊपर इसमें काफ़ी ड्रम स्टिक भी लगती हैं। तो इसे हमने कहाँ रखा है आप देख सकते हैं, वहाँ पर देखिए कितनी अच्छी ड्रम स्टिक लग रही हैं और इसे हमने रखा है इन दो पिल्लर के बीच में। तो इस तरह से वजन को हमने मैनेज किया हुआ है। जहाँ पे ज़्यादा वजन रखना है वहाँ पे हमने देखा है पिल्लर का सहारा लिया है, पिल्लर बीम के पास हमने इस तरह से वजन रखा हुआ है और इस तरह से रेक्टेंगुलर ग्रो बैग रखे हैं। इनसे क्या है, वजन को ज़्यादा जगह मिलती है, ज़्यादा जगह में वजन डिवाइड होता है, तो फिर हमारा जो है एक ही जगह पर छत पर वजन नहीं पड़ता। तो इस तरह से मैंने मेरे छत पर वजन को मैनेज करके, सॉइल के वजन को कम करके, सही तरीके से ग्रो बैग को अरेंज करके इतने सारे ग्रो बैग रखे हैं और ये सारे ग्रो बैग रखने पर मुझे कोई भी खतरा नहीं है, मेरी छत को किसी भी तरह का नुकसान नहीं हुआ है और मुझे इनसे ढेर सारी सब्जियां मिलती हैं, जो कि आपको भी पता है। अगर आपने मेरे हार्वेस्टिंग वीडियो देखे हैं तो आपको पता होगा कि मुझे मेरी छत से ही कितनी अच्छी सब्जियां तोड़ने को मिलती हैं। बहुत सारी हार्वेस्टिंग मैं करता हूं और कंटिन्यू हार्वेस्टिंग वीडियो पब्लिश हो रहे हैं, तो अगर आपने नहीं देखे तो आप ज़रूर देख लीजिए। पूरी हार्वेस्टिंग की एक मैंने जो है प्लेलिस्ट बनाई हुई है, वहाँ पर भी जाकर आप देख सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो जिसमें मैंने बताया कि कैसे मैं मेरी छत पर वजन को मैनेज करता हूँ, कैसे मैं इतने सारे ग्रो बैग को अपनी छत पर रख लेता हूं। तो अगर आप भी home gardening करना चाहते हैं या home gardening करते हैं लेकिन आपको डर है कि इतने सारे ग्रो बैग कैसे रखें, इतनी मिट्टी कैसे रखें, तो मेरे इन पॉइंट्स को ध्यान रखें। जल्दी से रिपीट कर देता हूं। सबसे पहले तो हल्की मिट्टी बनाएं, हो सके तो कम से कम जो नॉर्मल मिट्टी होती है garden की उसका कम से कम इस्तेमाल करें। अपने garden से निकलने वाले वेस्ट मटेरियल, किचन से निकलने वाले ग्रीन वेस्ट का इस्तेमाल कर ग्रो बैग को भरें। और तीसरा, कोकोपीट और कंपोस्ट खाद, मतलब गोबर की खाद जो होती है उसकी मदद से सॉइल लेस पॉटिंग मिक्स बनाने की कोशिश करें, जिससे कि उसका वजन भी कम होगा और आप ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो बैग भी रख पाएंगे। तो ये थे आज के वो टिप्स जो आपको फॉलो करने हैं अपने छत पर gardening करते समय और आपको किसी भी तरह की परेशानी नहीं होगी। ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं। क्या आप भी मेरी तरह अपने छत पर वजन को मैनेज करते हैं या आपका कोई और दूसरा स्पेशल तरीका है, उसके बारे में भी कमेंट्स करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो LIKE करें, शेयर करें, इसे उन लोगों तक ज़रूर भेजें जो इस डर से gardening नहीं करते कि उनकी छत खराब हो जाएगी इस तरह से ग्रो बैग रखने से। तो उन्हें ज़रूर ये वीडियो भेजें और उन्हें बताएं कि आप इस तरह से बड़े आसानी से gardening कर सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी gardening.